Hi guys, my name is Nitish and you welcome to my YouTube channel. इस वीडियो में भी हम लोग अपना 100 days of deep learning playlist continue करेंगे। सो uh, अभी तक हमने डीप आर एन एन्स तक पढ़ाई की। Last video was about deep R N Ns. R N Ns को हमने बहुत डिटेल में पढ़ लिया, हमने दो आर्किटेक्चर्स भी पढ़ लिए, एल एस टी एम्स और जी आर यूज़। अब बस एक लास्ट चीज़ बची है, uh, वो हम लोग इस वीडियो में कवर करेंगे और उसका नाम है Bidirectional RNNs. छोटा सा इंटरेस्टिंग आइडिया है, डिटेल में कवर करेंगे, बेसिक आइडिया क्या है वो डिस्कस करेंगे, थोड़ा सा कोड भी देखेंगे, मैथमेटिक्स भी देखेंगे। और अब इसके बाद we are going to move on to थोड़े और एडवांस जो आपके आर्किटेक्चर्स हैं। So yeah that's it for the introduction, let's start the video. So guys, अभी तक हमने आर एन एन में काफ़ी चीज़ें पढ़ी, हमने वनीला आर एन एन पढ़ा, उसके बाद हमने दो और आर्किटेक्चर्स पढ़े जो आर एन एन के अंदर ही आते हैं। सबसे पहले हमने पढ़ा एल एस टी एम्स और फिर हमने पढ़ा जी आर यूज़। उसके बाद हमने लास्ट वीडियो में एक इंटरेस्टिंग आइडिया डिस्कस किया था डीप आर एन एन बोल के, जहाँ पे हमने ये डिस्कस किया था कि आप मल्टीपल आर एन एन सेल्स को एक दूसरे के ऊपर स्टैक कर सकते हो। इस तरीके से आप ज़्यादा डीपर पैटर्न्स डेटा में जो होते हैं उनको आप निकाल सकते हो, समझ सकते हो। अब हम लोग एक नया इंटरेस्टिंग आइडिया डिस्कस करेंगे जिसको हम Bidirectional RNN बोलते हैं। सो Bidirectional RNN पढ़ने के पहले मैं आपको मोटिवेशन देना चाहूँगा, समझाना चाहूँगा कि क्यों Bidirectional RNN की ज़रूरत पड़ी। तो let's first talk about unidirectional RNNs या फिर जो सिंपल आर एन एन्स होते हैं। इसमें अगर आप नोटिस करो तो होता क्या है कि आपके पास कोई एक एन एल पी टास्क है जहां पर आप क्या करते हो, एक आर एन एन को अप्लाई करते हो। आर एन एन जो अप्लाई होता है वो टाइम स्टेप्स में अप्लाई होता है, ये हमने बहुत डिटेल में पढ़ रखा है। सो मान लो यहाँ से आपका एक्स वन जा रहा है, यहाँ से एक्स टू जा रहा है, यहाँ से एक्स थ्री जा रहा है और यहाँ पे आप आउटपुट कलेक्ट कर रहे हो। आ, मान लो ये आपका फाइनल आउटपुट है। तो फाइनल आउटपुट जो होगा वो एक्स थ्री पे डिपेंड करेगा और थोड़ा बहुत एक्स टू पे भी करेगा और थोड़ा बहुत एक्स वन पे भी करेगा। तो ये जो डिज़ाइन है जो अभी तक हमने पढ़ा, यहाँ पर इस डायरेक्शन में इंफॉर्मेशन फ्लो होता है और वाई हैट जो है वो पास्ट के सारे इनपुट्स पे डिपेंड करता है। बट what if हम एक ऐसे सिनेरियो में हैं जहां पर future inputs future inputs past outputs को अफेक्ट कर रहे हो। अब I know आपके दिमाग में आ रहा होगा कि ऐसा कौन सा सिनेरियो है जहाँ पे फ्यूचर में होने वाली चीज़ पास्ट में होने वाली चीज़ को अफेक्ट कर सकती है। I give you examples, but एक बार सोच के देखो कि अगर कभी ऐसा सिनेरियो आ जाए कि फ्यूचर का कोई आउटपुट पास्ट के किसी आउटपुट को, आई एम सॉरी, फ्यूचर का कोई इनपुट पास्ट के किसी आउटपुट को अफेक्ट करने लग जाए, तो फिर ये जो डिज़ाइन है ना, ये जो Bidirectional RNN का डिज़ाइन है, ये फिर फेल कर जाता है। तो now I will give you one example जहां पर सच में ऐसा होता है। सो मान लो हम एक एनएलपी टास्क परफॉर्म कर रहे हैं जिसका नाम है एनईआर। इसका मतलब होता है नेम्ड एंटिटी रिकॉग्निशन। इसमें आप क्या करते हो कि आपको जैसे ही एक सेंटेंस मिलता है तो आप उस सेंटेंस को वर्ड बाय वर्ड ब्रेक करके आ, उसके अंदर से एंटिटीज एक्सट्रैक्ट करते हो। जैसे कि hi my name is Nitish, तो नितिश इज एन एंटिटी जिसको आप पर्सन बुला सकते हो। या फिर आई लिव इन गुड़गांव, तो गुड़गांव को आप लोकेशन बुला सकते हो या प्लेस बुला सकते हो। तो ये एनईआर काफी यूजफुल होता है, स्पेशली जब आप चैटबॉट टाइप के Applications बनाते हो, वहां पर आपको एंटिटीज एक्सट्रैक्ट करनी पड़ती हैं मैसेजेस के अंदर से। तो NER is basically a very important kind of NLP application, और फ्यूचर में आप मोस्ट लाइकली पढ़ोगे। तो मैं आपको एनएलपी का एक एग्जांपल देता हूँ। सो मान लो हमें एनएलपी, आई एम सॉरी, मैं आपको एनईआर का एक एग्जांपल देता हूँ। सो मान लो हमें एनईआर अप्लाई करना है और हमें ये सेंटेंस दिया गया है, I love Amazon, it's a great website. This is the sentence. और साथ ही साथ मान लो हमारे पास एक और सेंटेंस है, I love Amazon, it's a beautiful river. हमें क्या करना है, हमें इन दोनों सेंटेंसेस के ऊपर एनईआर परफॉर्म करना है, नेम्ड एंटिटी रिकॉग्निशन परफॉर्म करना है। तो क्लियरली यहाँ पर एक एंटिटी तो अमेज़न है। अब खुद सोच के देखो, अगर आप लेफ्ट टू राइट आगे बढ़ोगे तो आपको ये वर्ड दिखाई देगा अमेज़न, और अब आपका एनईआर जो कोड परफॉर्म कर रहा होगा, जो एल्गोरिथम परफॉर्म कर रहा होगा, उससे हम पूछ रहे हैं कि बताओ इस अमेज़न को आप क्या लेबल करोगे। तो सिंस उसने आगे का सेंटेंस नहीं पढ़ा है कि is it a great website और अ ब्यूटीफुल रिवर, वो इस अमेज़न को या तो ORG बोल सकता है, ORG मतलब ऑर्गेनाइजेशन, कंपनी, या फिर वो इसको LOC भी बोल सकता है बिकॉज इट्स अ रिवर। तो यू कैन सी यहाँ पर थोड़ी सी हमारी एम्बिग्विटी आ गई, हमें नहीं पता, जब तक हम आगे का सेंटेंस नहीं पढ़ेंगे तब तक हम नहीं बता सकते कि ये अमेज़न ऑर्गेनाइजेशन होगा या लोकेशन होगा। तो दिस इज वन सिनेरियो जहां पर आगे का जो इनपुट है, ये जो आगे का इनपुट है, ये इस स्टेप के आउटपुट को अफेक्ट कर रहा है। तो यहां पर अच्छा क्या होता कि किसी तरीके से हमारे पास नॉलेज होता आगे वाले इनपुट का भी, बट अनफॉर्चुनेटली अगर आप एक सिंपल RNN यूज करते हो या फॉर दैट मैटर आप एक LSTM या GRU भी यूज करते हो, तो आपके पास स्टेप बाय स्टेप इंफॉर्मेशन है और वो इंफॉर्मेशन यहीं तक का है, आपके पास आगे का इंफॉर्मेशन नहीं है। तो दिस इज वन सिनेरियो जहां पर आप Bidirectional RNN को यूज कर सकते हो, बिकॉज Bidirectional RNN के पास कैपेबिलिटी है दोनों साइड से इनपुट को प्रोसेस करने का। वो हम अभी डिस्कस करेंगे कि इस तरह के सिनेरियो में Bidirectional RNN कैसे काम करता है। But I just wanted to give you a motivation कि हम क्यों Bidirectional RNN पढ़ेंगे, ठीक है। तो this was just one example, but NLP में और बहुत तरीके के सिनेरियोज होते हैं, जैसे कि एक एग्जाम्पल हुआ मशीन ट्रांसलेशन का। मशीन ट्रांसलेशन में मतलब जब आप एक लैंग्वेज से दूसरे लैंग्वेज में ट्रांसलेट कर रहे हो, वहां पर भी कई बार इस तरह का सिनेरियो आता है जहां पर फ्यूचर का कोई चीज पास्ट किसी चीज को अफेक्ट करता है, तो वहां पर भी आप नॉर्मल वनीला RNN से काम नहीं चला पाओगे। तो just wanted to give you a why, I really hope why आपको समझ में आ गया। अब मैं आपको बताऊंगा कि कैसे एक Bidirectional RNN इस प्रॉब्लम को सॉल्व करेगा। सो चलो guys, let's understand bidirectional RNN इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करेगा। uh, एक बार फिर से मैं आपको चैलेंज बता देता हूँ जो हमारे सामने है। हमारे सामने ये सेंटेंस है, इनफैक्ट दो सेंटेंसेस हैं, और हमें अमेज़न को सही तरीके से रिकॉग्नाइज uh, करना है एज एन एंटिटी। या तो ये लोकेशन है या फिर ऑर्ग है, ठीक है। और चैलेंज ये है कि ये हमें तब तक पता नहीं चलेगा जब तक हम आगे का सेंटेंस रीड नहीं करते। तो देखो, Bidirectional RNN इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करता है, बहुत सिंपल है। Bidirectional RNN क्या करता है आ, कि वो दो डिफरेंट RNN को यूज करता है।
ठीक है, एक होता है फॉरवर्ड RNN जिसको हम इस एरो से रिप्रेजेंट करते हैं, और दूसरा होता है बैकवर्ड RNN जिसको हम इस एरो से रिप्रेजेंट करते हैं। फ्रंट वाला एज इन फॉरवर्ड वाला RNN क्या करता है कि सेंटेंस को आगे से पढ़ना शुरू करता है लेफ्ट टू राइट, और बैकवर्ड वाला RNN क्या करता है, सेंटेंस को पीछे से पढ़ना शुरू करता है राइट टू लेफ्ट। ठीक है, और फिर हम लोग हर टाइम स्टेप पे क्या करते हैं कि इन दोनों RNN से जो आउटपुट आ रहा होता है उसको हम लोग कॉन्कैटिनेट कर देते हैं, and that is how we solve the problem. अब I know इस पॉइंट पे मे बी उतना क्लियर नहीं हुआ होगा, तो मैं आपको इसका आर्किटेक्चर ड्रॉ करके दिखाता हूँ। तो हमें कुछ नहीं करना है, हमें दो आर एन एन्स बनाने। सो सिंस यहाँ पे चार वर्ड्स हैं तो हमारे पास चार टाइम स्टेप्स होंगे। तो ये हमारा, हम जो ड्रॉ कर रहे हैं ये हमारा फॉरवर्ड RNN है। ठीक है, आ, ये रैंडम या जीरोस का इनपुट गया और ये इस तरीके से आगे प्रोपोगेट हो रहा है। यहाँ से हम अपना इनपुट पास कर रहे हैं, यहाँ पे अमेज़न जाएगा, यहाँ पर द जाएगा, यहाँ पे बेस्ट जाएगा और यहाँ पे वेबसाइट जाएगा। नोटेशन की बात करें तो इसको हम एक्स आई वन बोलेंगे, इसको एक्स आई टू बोलेंगे, इसको एक्स आई थ्री बोलेंगे, इसको एक्स आई फोर बोलेंगे। ठीक है, तो ये हमारा हुआ फॉरवर्ड वाला RNN. ठीक है, this is our forward RNN जो हमने अभी तक सीखा। अब चीजें यहाँ पे इंटरेस्टिंग होती हैं जहां पर हम एक सेकेंड RNN यूज करते हैं, बैकवर्ड वाला। तो हम बेसिकली क्या कर रहे हैं, हम एक सेकेंड RNN यूज कर रहे हैं। जो ग्रीन कलर है इससे I will represent the backward RNN. For each time step I will draw a block. Notice करोगे सब कुछ बिल्कुल सेम है, बस उल्टा रहेगा। यहाँ पर इस डायरेक्शन में आपको एंट्री मिलेगी, यहाँ से आपके जीरोस जाएंगे, जैसे यहाँ पर जीरोस जा रहे थे, जीरोस या रैंडम नंबर जो भी है, और ये इस डायरेक्शन में मूव करेगा। ठीक है, और साथ ही साथ जैसे यहाँ पे जो फर्स्ट टाइम स्टेप है इसको वेबसाइट का इनपुट मिलेगा, ये जो सेकंड है इसको बेस्ट का मिलेगा, ये जो थर्ड है इसको द का मिलेगा, और ये जो लास्ट वाला है इसको अमेज़न का मिलेगा। और फिर ये भी क्या करेगा, ये भी अपना आउटपुट देगा हर टाइम स्टेप पे, लाइक this.
like this. तो अभी तक हमने ये कर लिया है कि हमने दो सेपरेट आर एन एन्स लगा दिए, एक आगे से एक पीछे से, दोनों रीड कर रहे हैं हमारे इनपुट को उल्टे डायरेक्शन में, और फिर हर टाइम स्टेप पे दोनों अपना अपना आउटपुट दे रहे हैं। अब बस हम क्या करेंगे, इनके आउटपुट्स को कॉन्कैटिनेट कर देंगे, जोड़ देंगे, और फिर उससे हम लोग हमारा फाइनल आउटपुट निकालेंगे। सो, ये हो गया y1, y2, y3, y4, हर टाइम स्टेप का हमारा आउटपुट है। And now you can see कि एट एनी टाइम स्टेप, मान लो हमें लेट्स से अमेजॉन के बारे में पता करना है कि अमेजॉन ऑर्ग है या लोकेशन है, तो यू वुड सी कि अगर आप ब्लू वाले के ऊपर फोकस करो, ब्लू वाले आर एन एन के ऊपर, तो यू वुड सी कि जस्ट वन सेकेंड, अगर आप ब्लू वाले पे फोकस करो तो यू वुड सी कि अमेजॉन का खुद का आउटपुट मिल रहा है अमेजॉन वर्ड का, बट ग्रीन वाले पे अगर आप फोकस करो तो यू वुड सी कि द का भी आउटपुट पहुंच रहा है, बेस्ट का भी पहुंच रहा है और वेबसाइट का भी पहुंच रहा है। तो मैं बस ये बोलना चाह रहा हूं कि इस वाई वन को कैलकुलेट करने में अमेजॉन वर्ड का भी कंट्रीब्यूशन आया, द वर्ड का भी आया, बेस्ट वर्ड का भी आया और वेबसाइट का भी आया। अब सिंस वेबसाइट वर्ड भी आ गया हमारे पास, तो हमें समझ में आ गया कि we are talking about an organization and not about a location. ठीक है, तो because of this bidirectional information flow हमारे पास फ्यूचर में जो इनपुट्स आने वाले हैं उनका भी आइडिया हमें मिल जा रहा है शुरू के टाइम स्टेप्स में। And this is the main idea behind bidirectional RNNs. अगर आप इक्वेशंस की बात करो तो इक्वेशंस बहुत सिंपल है। हमारे पास अगर आप देखो तो दो सेपरेट आर एन एन्स हैं। तो अगर आप ब्लू वाले आर एन एन पे फोकस करो तो ब्लू वाले आर एन एन के लिए अगर आप एच टी निकालना चाहो, basically hidden state for any time step, तो मैं इस एरो से रिप्रेजेंट कर रहा हूं इसको, तो it will be tan h of W times h t minus one forward plus u x t plus b forward, जो हमारा नॉर्मल आर एन एन का इक्वेशन रहता है, राइट, यही रहता है हमारा। और अगर आप बैकवर्ड वाले की बात करो तो बैकवर्ड वाले के केस में क्या होगा, छोटा सा चेंज आएगा, आई गेस आप प्रिडिक्ट कर पा रहे हो। ये एक दूसरा वेट है, इसको हम W बैकवर्ड से रिप्रेजेंट कर रहे हैं। बस इस केस में क्या होगा, टी प्लस वन आ जाएगा। सोच के देखो क्यों टी प्लस वन आएगा, बिकॉज यहाँ पर t is equal to four को आ, या two t is equal to three को अफेक्ट कौन कर रहा है, t is equal to four, तो थ्री को अफेक्ट कौन कर रहा है, फोर, इसीलिए t को अफेक्ट कौन कर रहा है, टी प्लस वन, ठीक है, plus X T plus B, this is the equation. और लास्टली बस हमें क्या करना है, यहाँ पे हमारा एच टी फॉरवर्ड है और यहाँ पे हमारा एच टी बैकवर्ड है। अब हमें ये निकालना है, तो y के लिए y for any time step would be sigmoid of, because आप यहाँ पे सिग्मॉइड लेयर लगाते हो आउटपुट निकालने के लिए, sigmoid of some weight, let's call it v, कुछ भी वेट होगा, और हम इन दोनों को कॉन्कैटिनेट कर देंगे, एच टी फॉरवर्ड को एंड एच टी बैकवर्ड को, और फिर बायस uh, होगा, यहाँ पे जो सिग्मॉइड यूनिट होगा उसका बायस होगा, and this is the equation. बस यही तीन इक्वेशंस हैं। आ, कुछ नहीं किया आपने, आपने इस आर एन एन का एच टी निकाला, इस आर एन एन का एच टी निकाला, दोनों का एच टी अलग अलग ढंग से कैलकुलेट हुआ, और फिर आपने उन दोनों को कॉन्कैटिनेट करके वाई टी कैलकुलेट कर दिया, and that's it, that's the mathematics वाला पार्ट, इससे ज़्यादा कुछ भी नहीं है यहाँ पे। So guys let me quickly show it to you कि आप Bidirectional RNN को कैसे क्रिएट कर सकते हो using Keras on any kind of NLP problem. So ये कोड हम लोग पास्ट में कई बार देख चुके हैं। यहाँ पर हम uh, जो एक रेडीमेड डेटा सेट आता है केरास के साथ, दैट इज आईएमडीबी वाला डेटा सेट, उसको यूज़ कर रहे हैं। एक्स और वाई अलग अलग कर रहे हैं, उसको ट्रेन टेस्ट में स्प्लिट कर रहे हैं, सीक्वेंस को पैड कर रहे हैं, ये सब कुछ हम पहले देख चुके हैं। एम्बेडिंग लेयर ऐड कर रहे हैं, और यहाँ पे मैंने क्या किया, एक सिंपल आरएनएन मॉडल बनाया है, जहाँ पर एम्बेडिंग लेयर के बाद I have added a simple RNN layer जहाँ पे फाइव यूनिट्स हैं, और lastly we have created a dense layer जिसका एक्टिवेशन इज सिग्मॉइड. तो ये कुछ नया नहीं है, ये हमने पहले भी देख रखा है। मैं बस आपको दिखाना चाहता था कि यहाँ पर कितने वेट्स एंड बायसेस हैं। तो you can see embedding layer में thirty three lakh twenty thousand है और सिंपल आर एन एन में वन नाइन्टी है। You can easily count that, कैसे मैंने करना है वो आपको सिखा रखा है। मेन uh, चीज ये है कि आप बहुत आसानी से इस आर्किटेक्चर को बदल सकते हो इनटू Bidirectional RNN, ठीक है। तो बेसिकली केरास क्या करता है, केरास आपको एक बाईडायरेक्शनल रैपर प्रोवाइड करता है, और उस रैपर को यूज करके आप क्या कर सकते हो, झट से Bidirectional RNN क्रिएट कर सकते हो। देखो आपको कुछ नहीं करना है, this is the same code, exactly same code. The only different difference is this line. So you can see ऊपर मैंने सिर्फ सिंपल RNN यूज किया था। मैंने क्या किया, मैंने बाई डायरेक्शनल वाले रैपर को लिया और उसके अंदर सिंपल RNN को भेज दिया। And the only difference would be कि आपके जो वेट्स एंड बायसेस हैं बाई डायरेक्शनल वाले लेयर में वो डबल हो गए, 380 हो गए, पहले वो 190 थे। क्यों? क्योंकि अब आप एक RNN के बदले दो RNN यूज कर रहे हो, तो दैट इज वाई 190 इंटू टू 380 हो गया। ठीक है, तो कुछ भी खास नहीं है, जो हमने पढ़ा बिल्कुल उसी से मैच कर रहा है, और केराज ने बहुत आसान बना रखा है इस पूरी चीज को इम्प्लीमेंट करना। तो आई वुड रिकमेंड आप एक प्रॉब्लम स्टेटमेंट लो और उसके ऊपर यूनिडायरेक्शनल RNN और Bidirectional RNN दोनों को ट्राई आउट करके देखो। अब एक इंटरेस्टिंग चीज, जिस तरीके से डीप RNN का जो कॉन्सेप्ट था वो सारे के सारे टाइप के RNN सेल्स के ऊपर एप्लीकेबल था, जैसे कि LSTM and GRU। Similarly bidirectional RNN का भी जो आइडिया है वो किसी भी टाइप के RNN सेल के ऊपर आप लगा सकते हो। तो यहाँ पर आप नोटिस करो मैंने क्या किया है, मैंने इस बार बाई डायरेक्शनल रैपर के अंदर LSTM को भेजा है, ठीक है, 5 यूनिट्स, और यू कैन सी सब कुछ सेम है, बस वेट्स थोड़े से बढ़ गए बिकॉज LSTM में ज्यादा number of weights and biases होते हैं। और सिमिलरली यहाँ पर देखो मैंने GRU को भेज दिया। तो मैं बस ये बोलना चाह रहा हूँ कि जो कॉन्सेप्ट आप RNN के ऊपर लगा रहे हो Bidirectional RNN का, वो सेम कॉन्सेप्ट आप LSTM और GRU के ऊपर भी लगा सकते हो। और, अ, LSTM के केस में हम इसे BiLSTM बुलाते हैं। तो बाई RNN उतना ज्यादा यूज नहीं होता है, मोस्टली यू यूज दिस। ठीक है, तो आपको आगे बहुत तरह के NLP Applications में हो सकता है BiLSTM देखने को मिले, but you understand the core idea. The core idea is कि आप आगे से भी ट्रेवर्स कर रहे हो इनपुट को, पीछे से भी ट्रेवर्स कर रहे हो, और हर टाइम स्टेप पे कॉन्कैटिनेट करते जा रहे हो। दैट्स इट। तो अगेन आई वुड, uh, रिकमेंड कि आप एक बार जाओ और आप, uh, किसी प्रॉब्लम, किसी डेटा सेट के ऊपर दोनों को साइड बाय साइड लगा के देखो और अपने ऑब्जर्वेशन को नोट डाउन करो। So guys, let's discuss about some application areas of bidirectional RNNs. So, uh, there are certain areas जहाँ पर Bidirectional RNNs को यूज करना जनरली आपको अच्छे रिजल्ट्स देगा। Uh, उनमें से कुछ चीज़ें मैंने आपको ऑलरेडी बता दी हैं। Uh, one of them being named entity recognition, uh, because कई बार आपका करंट वर्ड क्या है ये पता करने के लिए आपको आगे का कॉन्टेक्स्ट रिक्वायर्ड है और वो आपको Bidirectional RNN के थ्रू मिलता है। Similarly, there is one more application called parts of speech tagging.
कि कोई पर्टिकुलर वर्ड किस पार्ट्स ऑफ स्पीच के अंदर आता है। तो इस एप्लीकेशन के लिए भी आपको bidirectional RNN can help. And the third one is machine translation. Basically translation based applications में आपको इट कैन हेल्प. तो ये तीन तो बहुत अच्छे एप्लीकेशंस हुए जहां पर आपको डेफिनेटली ट्राई आउट करना चाहिए Bidirectional RNNs को। uh, इसके अलावा देखा गया है कि सेंटिमेंट एनालिसिस वाले टास्क में भी कई बार Bidirectional RNNs normal RNNs को uh, पीछे छोड़ देते हैं इन टर्म्स ऑफ परफॉर्मेंस, तो ट्राई करने में कोई प्रॉब्लम नहीं है। And one last but different application is time series forecasting. जैसे आप किसी स्टॉक का प्राइस प्रिडिक्ट करना चाहते हो या वेदर फोरकास्ट करना चाहते हो, तो इस तरह के प्रॉब्लम्स पे भी देखा गया है कि Bidirectional RNNs कई बार अच्छा परफॉर्म करते हैं। मतलब डेटा को आगे से देखना और फिर पीछे से भी देखना साथ में, it really helps in forecasting problems. तो कल को अगर आप एक फोरकास्टिंग प्रॉब्लम के ऊपर काम कर रहे हो तो you should definitely try out BiLSTMs और बाई GRUs, ठीक है। Lastly let's talk about drawbacks, because obviously कुछ तो ड्रॉबैक्स होंगे। तो प्राइमरीली दो ड्रॉबैक्स हैं। फर्स्ट इज कॉम्प्लेक्सिटी। जैसा कि मैंने अभी आपको दिखाया भी कि जब आपने सिंपल RNN यूज किया था तो आपके पास 190 पैरामीटर्स थे, जैसे ही आपने बाई RNN यूज किया तो 380 हो गए, डबल हो गया। तो बेसिकली जो आपके वेट्स एंड बायसेस हैं वो डबल हो जाते हैं, जिसकी वजह से आपका ट्रेनिंग टाइम भी बढ़ेगा और ओवरफिटिंग का चांस भी बढ़ता है। तो फिर आपको ओवरफिटिंग रिड्यूस करने के लिए वो सारी चीज़ें करनी पड़ेंगी जो आप आज तक करते आ रहे हो, drop outs etcetera, regularization. But yeah this is one of the concerns before using bidirectional RNNs. And second one is there are certain applications जहां पर uh, आपके पास पूरा डेटा एक साथ अवेलेबल नहीं होता है। सोच के देखो ना, आपको क्या करना है, आपको अपने डेटा को आगे से भी ट्रेवर्स करना है, पीछे से भी ट्रेवर्स करना है साथ में, राइट। बट ऐसा भी तो हो सकता है कि पूरा डेटा आपके पास अभी आया ही ना हो। I can give you one example. Let's say आप रियल टाइम स्पीच रिकॉग्निशन कर रहे हो, ठीक है, अभी स्पीच बोला जा रहा है और आप रियल टाइम में कर रहे हो, तो मैं बोल रहा हूँ hi my name is Nitish, तो जब तक मैंने पूरा नहीं बोला तब तक मैं अपना Bidirectional RNN अप्लाई नहीं कर सकता, राइट? बिकॉज मेरे पास सारे के सारे वर्ड्स हैं ही नहीं। तो रियल टाइम स्पीच रिकॉग्निशन में ना अगर आप Bidirectional RNN लगाओगे तो लेटेंसी इश्यूज होते हैं। लेटेंसी इश्यूज मतलब आपका जो रिस्पॉन्स आएगा वो थोड़ा स्लो आएगा, बिकॉज आप पहले वेट करोगे कि पूरा का पूरा सेंटेंस बोल दिया गया है और फिर आप उसके ऊपर Bidirectional RNN लगाओगे, उसका प्रोसेसिंग चलेगा, फिर रिप्लाई आएगा। तो अगर कभी भी real time speech recognition type का कोई टास्क है जहां पर पूरा डेटा वन गो में आपके पास अवेलेबल नहीं है, तो उस तरह के सिनेरियोज में bidirectional RNNs can cause latency issues जो बाकी तरह के आर्किटेक्चर्स में आपको देखने को नहीं मिलेगा। ठीक है, तो ये दो मेजर कंसर्न्स हैं, इसके अलावा कुछ खास और प्रॉब्लम्स नहीं है। तो you should definitely try out, जहां भी आप इसको ट्राई आउट कर सकते हो, it's a great idea. So yeah ये एक बेसिक इंट्रोडक्शन था, uh, बाकी आप ट्राई करो, uh, इसको अलग-अलग डेटा सेट्स पे। uh, अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक करना, और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ सब्सक्राइब। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।